नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए JAINENDRA KUMAR जी का उपन्यास त्यागपत्र। आपने जैसा कि कहा था, मैंने जो उपन्यासों के नाम दिए थे उनमें सबसे पहले था प्रथम प्रतिश्रुति और उसके बाद आपकी फरमाइश थी त्यागपत्र की, तो इसलिए आज मैं त्यागपत्र शुरू करने जा रही हूँ और प्रथम प्रतिश्रुति इसके बाद ही शुरू कर दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं जैनेन्द्र जी का उपन्यास त्यागपत्र। नहीं भाई, पाप पुण्य की समीक्षा मुझसे ना होगी, जज हूँ, कानून की तराजू की मर्यादा जानता हूँ, पर उस तराजू की ज़रूरत भी जानता हूँ। इसलिए कहता हूँ कि जिनके ऊपर राई रत्ती नाप जोख कर पापी को पापी कहकर व्यवस्था देने का दायित्व है, वे अपनी जाने। मेरे बस का वह काम नहीं है। मेरी बुआ पापिष्ठा नहीं थी, यह भी कहने वाला मैं कौन होता हूँ। पर आज आज मेरा जी अकेले में उन्हीं के लिए चार आंसू बहाता है। मैंने अपने चारों ओर तरह तरह की प्रतिष्ठा की बाड़ रख खड़ी करके खूब मजबूत जमा ली है। कोई अपवाद उसको पार कर कर मुझ तक नहीं आ सकता। पर उन बुआ जी की याद जैसे मेरे मन में सब कुछ कुछ खट्टा बना देती है। क्या क्या वह याद मुझे अब चैन नहीं लेने देगी? उनके मरने की खबर अभी पाकर बैठा हूँ। मुझको नहीं मालूम वह कैसे मरी, घुल घुल कर मरी, इतना तो जानता ही हूँ। इतना तो उनके मौत के दसियों वर्ष पहले से ही जानता था। फिर भी जानना चाहता हूँ कि अंत समय क्या उन्होंने अपने इस भतीजे को भी याद किया था? याद किया होगा, यह अनुमान करके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। हम लोगों का असली घर पचहा की ओर था। पिता प्रतिष्ठा वाले थे और माता अत्यंत कुशल गृहिणी थी। जैसी कुशल थी वैसी भी कोमल होती तो, पर नहीं। उस समय तो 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 के मुंह में नहीं बढ़ना होगा, बड़े कि गए। फिर तो सारी कहानी ही उस तो में मुंह में निकलकर समा जाएगी और उसी में से निकलना भी नसीब ना होगा। इतना ही हम समझे कि माँ जितनी कुशल थी उतनी कोमल तो नहीं थी। बुआ पिताजी से काफ़ी छोटी थी, मुझसे कोई चार पाँच वर्ष बड़ी ही रही होंगी। मेरी माता के संरक्षण में मेरी ही भांति बुआ भी रहती थी। वह संरक्षण ढीला न था और आज भी मेरे मन में उस अनुशासन की कड़ाई के लाभ लाभ का विचार चला करता है। पिताजी दो भाई थे और तीन बहनें। भाई पहले तो ओवरसियरी में युक्त प्रांत के इन उन जिलों में ही रहे, फिर एकाएक उनकी इच्छा से अनुकूल उन्हें बर्मा भेज दिया गया। वह तब से वहीं बस गए और धीमे धीमे आना जाना एक रहा रस्म की बात रह गई।
इधर वह सिलसिला भी सूख चला था। दो बड़ी बहनें विवाहित होने के बाद प्रसव संकट में ही चल बसी थी। अकेली यह छोटी बुआ ही रह गई थी। पिताजी उनको बड़ा स्नेह करते थे। उनकी सभी इच्छाएं वह पूरी करते। पिता का यह स्नेह उन्हें बिगाड़ न दे, इस बात का मेरी माता को खासा ख्याल रहता था। वह अपने अनुशासन में सावधान थी। मेरी बुआ को कम प्रेम करती थी, यह तो किसी हालत में नहीं कहा जा सकता, पर आर्य गृहिणी को जो उनके मन में आदर्श था, मेरी बुआ को ठीक से उसी के अनुरूप ढालना चाहती थी। बुआ तब का रूप सोचता हूँ तो दंग रह जाता हूँ। ऐसा रूप कब किसको विधाता देता है, और जब देता है तब कदाचित उसकी कीमत भी वसूल कर लेने का मन ही मन नियत उसकी रहती है। पिताजी पिताजी तो बुआ की मोहिनी मूरत पर ही रीझ रीझ जाते थे। खैर, उस बात को छोड़े। मेरी और बुआ की बहुत बनती थी। वह शहर के बड़े स्कूल में बग्घी में पढ़ने जाती और आकर जो नई शरारतें वहाँ होती अकेले में सब मुझको सुनाती थी। आज मास्टरनी जी को ऐसा छकाया वैसा छकाया कि प्रमोद तुझे क्या बताऊं, कहकर वह ऐसा ठहाका मारकर हंसती कि मैं देखता रह जाता। उस समय मुझे कहानी की परियों का ध्यान हो जा आता और मैं मुग्ध भाव से अपनी बुआ की ओर आकृष्ट हो रहता। कहती, और प्रमोद वह है नहीं गणित के मास्टर। शीला ने उनकी कुर्सी की गद्दी में पिन चुभा कर रख दी। शीला बड़ी नटखट है। मास्टर एक आंख तैरे नहीं देखती प्रमोद, मास्टर देखते इस तरफ है तो आंख जो है किसी और तरफ ही देखती है। पिन जो चुभी तो खूब बिगड़े खूब बिगड़े। टपट कर बोले, यह किसकी शरारत है, वह खड़ी हो जाए। और सब लड़कियां सहमी बैठी रहीं। शीला ऐसी हो गई है जैसे ऊद बुलाऊ के आगे मूसी। मास्टर ने बैंत फटकार कर कहा, मैं तुम्हें एक एक को पीटूंगा। सचमुच सचमुच उनको गुस्सा बहुत था। उनका गुस्सा देखकर सब लड़कियां एक दूसरे की तरफ देखने लगी। यह मुझको बुरा लगा। मैंने खड़े होकर कहा, यह मेरा कसूर है मास्टर जी। मास्टर जी पहले तो मुझको देखते रहे, फिर कहा, यहाँ आओ। मैं चली गई। कहा, हाथ फैलाओ। मैंने हाथ फैला दिया। उस फैली हथेली पर उन्होंने तीन चार बेंत मारे। मैंने समझा था और मारेंगे, पर जब बेंत उन्होंने अपने हाथ से अलग कर दिया तो मैंने भी अपना हाथ खींच लिया। सच कहूँ प्रमोद, मुझे कुछ भी चोट नहीं लगी। मैं उनकी उस आंख की तरफ देख रही थी। मास्टर जी मुझे देख रहे थे, पर वह आंख आंख जाने कहाँ देख रही थी। अरे प्रमोद, तू उन मास्टर को एक बार तो जरूरी देख। फिर मास्टर जी ने चिल्लाकर कहा, अब तो नहीं करोगी? मैं चुपचाप खड़ी रही और सोचती रही कि एक बार तो मैं भी सचमुच कसूर करके देखूंगी।
मास्टर जी ने चिल्लाकर कहा, जाओ। मैं अपनी जगह पर आ गई। शीला मेरे पास बैठती है। वह मुझे ऐसे देखने लगी कि जैसे खा जाएगी। मैंने कहा, दुर पगली। उसने एक हाथ से मेरे हाथ वही डेस्क पर रखे रखे दबा दिए। उसकी आंखें बहुत फैली हुई थी। शीला बड़ी पगली है। मैंने कहा, शीला क्या करती है? देख मास्टर जी की वह वही आँख तुझे देख रही है। प्रमोद, तू शीला को जानता है? शीला बड़ी बहुत अच्छी लड़की है, पर नटखट भी है। हम दोनों बहनेली हो गई हैं, पर शीला पगली है। स्कूल में आने लगी तो और कुछ नहीं तो मेरे गले लगकर रोने लगी। मैंने उसके गाल पर चपत मारकर कहा, क्या है रे शीला, क्या है? वह फफक फफक कर रोती रही, बोली कुछ नहीं। प्रमोद, तुझे एक रोज शीला के घर ले चलूंगी, चलेगा? कहते कहते थोड़ी देर बाद एकाएक जाने उन्हें क्या याद आ गया, बोली, अरे चल चल रे चल, नहीं तो ते, तेरी माँ बिगड़ेगी। मेरी माँ का बुआ सदा डर मानती थी और उन्हें मेरे सामने तेरी माँ ही कहा करती थी। बुआ का पढ़ने में विशेष मन नहीं था, पर वह किताब कॉपियाँ अपनी बहुत अच्छी तरह रखती थी और स्कूल जाने का उन्हें बड़ा चाव था। स्वभाव बड़ा हंसमुख था, बस माँ के सामने जरा सकुचाई ही रहती थी। बचपन की बहुत सी बातें याद आती हैं। वह कैसे मुझे कपड़ा पहनाती थी, कैसे चपत मार मार कर खिलाती, कैसे प्यार करती और कैसे अपनी भेद की सब बातें मुझसे कहती थी, यह सभी मुझे याद आता है। धीमे धीमे हम बड़े होते गए और बुआ बुद्धिमती हो गई। मुझे उनकी उपस्थिति में बड़ा ढांढस रहता और मैं उनके साथ के लिए हर वक्त भूखा रहता। जब वह मुझे मिलती, बड़े मीठे मीठे उपदेश दिया करती थी। देखो बेटा, बड़ों का कहना मानना चाहिए, सबका आदर करना चाहिए, सदा सच सच बोलना चाहिए। अच्छे लड़के आगे जाकर बड़े आदमी बनते हैं। क्यों भैया प्रमोद, तुम बड़े आदमी नहीं बनोगे? कभी वह मुझे बेटा कहती तो कभी भैया, कभी कुछ भी और ना कहती, सिर्फ गधा ही कह देती। वह नौवीं क्लास में थी या दसवीं में, मुझे ठीक से याद नहीं। मेरी बारह वर्ष की अवस्था होगी। मेरा मन उस समय बिल्कुल बुआ के बस में था। वह मुझसे सचमुच प्यार करती थी, लेकिन तभी मैंने अनुभव किया उनके प्यार का रूप बदल गया है। वह मुझे अब उपदेश नहीं देती, बल्कि अपनी छाती में लगाकर जाने पार कहाँ देखने लगती हैं। वह अब मुझसे बातें अधिक नहीं करती। मैं पूछता, बुआ क्या बात है, आज स्कूल में क्या हुआ? वह कहती, कुछ नहीं भैया, कुछ नहीं हुआ। यह कहकर जैसे उनसे मेरी ओर न देखा जाता। तब मैं हाथ पकड़कर उनकी आंखों में देखते हुए कहता, देखो बुआ, तुम हमें कुछ बताती नहीं हो। इस पर मेरे दोनों हाथों को अपने बाएं हाथ में लेकर दाएं हाथ से मुझे धीरे से चपत मारकर कहती, है ना प्रमोद बाबू पागल। मैंने उस समय यह भी अनुभव किया कि उन्हें अब एकांत बुरा नहीं लगता। शाम के वक्त छत पर खटोला डाले ऊपर उड़ती हुई चीलों को ही चुपचाप देख रही हैं। कभी पतंगों के पेंच देखती हैं तो कभी कटी हुई पतंग पर जब तक वह ओझल ना हो जाए नज़र गाड़े रहती हैं, और नहीं तो खटोले पर पेट के बल लेटकर कोहले से धरती पर तरह तरह की रेखाएं खींचती हैं। मैं ऊपर छत पर पहुंचता तो उन्हें इस भाव से देखकर रुका रह जाता। जब उन्हें आकर मेरे खड़े होने का बोध होता तो चौकी सी एकदम कहती, अरे प्रमोद कहाँ था? यहीं था। क्यों नहीं तो अब मुझसे बोलता ही नहीं। मैं बिना जवाब दिए पास आकर खटोले पर उनके बराबर बैठ जाता। वह स्नेह स्नेह मुझको अपने ऊपर ही लुढ़का लेती, कहती, देख पतंग, देख पतंग। थोड़ी देर बाद कहती, तुझे पतंग अच्छी लगती है? मैं कहता, हाँ। तू पतंग उड़ाएगा? मैं कहता, बाबूजी मना करते हैं। इस पर एकाएक मुझे अंक में भरकर उत्साह के साथ कहती, हम तुम दोनों संग संग पतंग उड़ाएंगे, ऐसे उड़ाएंगे कि खूब दूर खूब दूर, सबसे ऊंची सबसे ऊंची उड़ाएगा पतंग। मैं कहता, पैसे तो मैं लाऊं? वह थोड़ी देर मुझे देखती रहती। वह दृष्टि अनबुझ होती थी, मानो मैं उन्हें दिख ही ना रहा हूँ। मुझसे आर पार होकर जाने वह क्या देख रही हैं। फिर एकाएक शिथिल पड़कर मुझे ले जाकर कहती, चल रे, पतंग से बालक गिर जाते हैं। इन्हीं दिनों की बात है, एक रोज स्कूल से वह काफ़ी देर से लौटी। माँ ने पूछा, कहाँ रह गई थी? शीला शीला के साथ चली गई थी। माँ सुनकर चुप हो गई। उस दिन बुआ रोज से अस्थिर मालूम होती थी। वह प्रसन्न थी और किसी काम में उनका जी नहीं लगता था। उन्होंने मुझसे तरह तरह के प्रस्ताव किए, तरह तरह की बातें की। प्रमोद, एक रोज नहर के पुल चलना चाहिए, चलोगे? बताओ तुम्हें कौन सी मिठाई अच्छी लगती है? घेवर? छी, घेवर भी कोई मिठाई है? देखो तुम पतंग नहीं लाए ना। प्रमोद, मैं शीला के यहाँ रह गई रह गई थी। तेरी माँ को कुछ ख्याल तो नहीं हुआ होगा? अच्छा चल रे चल प्रमोद, यहाँ क्या कमरे में बैठना, चल कर ऊपर हवा में बैठेंगे। क्यों? एक बात कहती थी, झट भूल जाती थी। उस समय उनके मन में ठहरता कुछ नहीं था, ना विचार ना अविचार, जैसे भीतर बस हवा हो और मन हल्का फुल्का बस उड़ उड़ जाना चाहता हो। वह बेबात हंसती थी और बेबात मुझे पकड़कर इधर से उधर खींचती थी। उस दिन वह मेरी समझ में नहीं आ रही थी। मैंने कहा, बुआ आज बात क्या है? मैं बुआ हूँ, बुआ मुझे अच्छा नहीं लगता। बोली, प्रमोद तू मुझे जीजी कहा कर, जीजी शीली मुझे जीजी कहती है, पर तुम तो मेरी बुआ हो। मैं नहीं बुआ होना चाहती। बुआ अच्छी देख चिड़िया कितनी ऊंची उड़ जाती है, मैं चिड़िया होना चाहती हूँ। चिड़िया? हाँ चिड़िया, उसके छोटे छोटे पंख होते हैं, पंख खोलकर वह आसमान में जिधर चाहे उड़ सकती है। क्यों रे, कैसी मौज है नन्ही सी चिड़िया? नन्ही सी पूछे, मैं तो चिड़िया बनना चाहती हूँ। उस रोज रात को वह मुझे देर तक अपने से चिपटाए नहीं पूछने लगी, प्रमोद तू मुझे प्यार करता है? सुनकर बिना बोले मैंने अपना मुंह उनकी छाती के घोंसले में और दुबका लिया। इस पर वह बोली, प्रमोद मैं तो तुझे बहुत प्यार करती हूँ। उस रोज के बाद कई दिन तक उन्हें स्कूल से आने में देर होती रही।
एक रोज इतनी देर हुई कि नौकर को भेजना पड़ा और वह शीला के घर से बुलाकर लाया। उससे तीसरे रोज की बात है, मैं बाहर से घर आया, देखता हूँ कि माँ कहीं झपटी जा रही है। मुझे देखते ही ठिठकी और असंगत भाव से पूछ बैठी, क्यों रे, कहाँ था? माँ की मुद्रा देखकर मुझसे कुछ उत्तर ही नहीं बन पड़ा। चल ला बेत तो लिया। और मैं सुनकर वहीं खड़ा रह गया। तब माँ ने चिल्लाकर कहा, सुनता नहीं, जाकर बेत ला। मुझे किसी बात का कुछ पता नहीं था। डर था कि मैं ही पिटूंगा। डरते डरते बाबूजी के कमरे में से उठाकर लाकर बेत मैंने दे दिया। इस पर वह बिना कुछ कहे सुने पीछे वाली कोठरी में लौटकर चली गई। घुसते ही उन्होंने किवाड़ बंद कर लिया और उसके बाद ही सपा सप सपा सप बेत से किसी के पीटे जाने की आवाज़ मेरे कानों पर पड़ी। मैं वहीं गड़ा सा रह गया। बेत की पहली चोट पर तो एक चीख मुझको सुनाई दी थी, उसके बाद रोने कलपने की आवाज़ें मुझे नहीं आई। बेत तड़ातड़ पड़ रहे थे। मुझे संदेह हुआ कहीं बुआ तो नहीं है, पर वह संदेह न टल सका, न पक्का हो सका। मैं बेबस भाव से वहीं खड़ा रह गया। मन सुन पड़ गया और वह देर मुझे असह्य हो रही थी। थोड़ी देर बाद माँ दरवाज़ा खोलकर बाहर आई। उनके होंठ नीले थे और जिस हाथ में बेत था वह कांप रहा था। उनका चेहरा मानो राख से पुत गया था। ऐसा लगता था कि माँ अगले क्षण अपने को ही बेत से ना उधेड़ने लगे, मानो अपने को ही नहीं मार रही थी तो उन पर जोड़ पर रहा है। वह मेरे सामने से होकर अपने कमरे में चली गई। जाते जाते द्वार पर रुकी और जोर से अपने हाथ के बेत को दालान में फेंक दिया। बेत मेरे पास आकर गिर गया। मेरी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। मैं सक पकाया सा खड़ा रहा। थोड़ी देर बाद साहसपूर्वक उस कोठरी में गया। देखता क्या हूँ, वहाँ बुआ औंधी पड़ी हुई है। उनकी साड़ी इधर उधर हो गई है और बदन का कपड़ा बेहद मार से झीना हो गया। जगह जगह नील उभर आए हैं, कहीं कहीं लहू भी छलक आया। बुआ गुमसुम पड़ी है, न रोती है न सुबकती है। बाल बिखरे हैं और धरती पर पड़ी दोनों बाहों पर माथा टिका है। मुझे वहाँ थोड़ी देर खड़ा रहना भी असहनीय हो गया। मुझसे कुछ भी नहीं बोला गया। बुआ के गले से लगकर मैं वहाँ थोड़ा रो लेता तो ठीक होता, पर वह संभव ना हुआ। मैं दबे पांव लौट आया। वह दिन था कि फिर बुआ की हंसी मैंने नहीं देखी। इसके पाँच छः महीने बाद बुआ का ब्याह हो गया। माँ ने जल्दी जल्दी तत्परता के साथ सब व्यवस्था कर दी। बुआ का उसी दिन से पढ़ना छूट गया था। वह उस दिन से सीने पिरोने, झाड़ने बुहारने और इसी तरह के कामों में शांत भाव से लगी रहती थी। काम करते रहने के अतिरिक्त उन्हें और किसी बात से मतलब ना था, ना किसी की निगाह में पड़ना चाहती थी। कपड़ा कोई धोबी का धुला नया पहनती तो उसे जल्दी जल्दी मैला भी कर लेती थी। मुझसे वह तब बची बची रहती। मुझे तो ऐसा दिखने लगा कि बाबूजी का भी चेहरा भारी हो गया। वह बुआ से कभी कभी विनोद करना चाहते, पर बुआ को उत्तर में अत्यंत अचंचल देखकर मानो फिर स्वयं अपने में मुंह लटका रहते हैं। माँ का अजब हाल है, मुझे काम बेकाम डांटती फटकारती रहती है। नौकरों को तो बहुत ही झिड़कियाँ सुननी होती हैं। बीच बीच में असंगत भाव से बड़बड़ जाने से अस्फुट भाव से क्या कहती रहती हैं, फिर एकाएक फट पड़ती हैं। मैं सामने हुआ तो मुझ पर टूट पड़ती हैं। आंखें फाड़ कर क्या देख रहा है प्रमोद? बुआ से लेकर झाड़ू खुद नहीं लगाई जाती। आजकल लड़के बस काम चोर होते जा रहे हैं। अथवा कहती, कहाँ गया रे वह बंसी? नहीं है नहीं है, सारा काम बेचारी लड़की को उठाना पड़ता है। अच्छा एक रुपया जुर्माना। ये नौकर बड़े ही बदतमीज होते जा रहे हैं। ऐसी बातें हर दिन कुछ ना कुछ सुन पड़ती, पर बुआ से सीधी बात माँ कुछ नहीं कहती। ऐसे ही ब्याह के दिन आते गए और ब्याह हो गया। विदा होने से पहले बुआ कई घंटे अपनी छाती में मुझे चिपकाए बहुत बहुत आंसू रोती रही। समझाने लगी, भैया प्रमोद, बड़ों की आज्ञा सदा माननी चाहिए, सबका आदर करना चाहिए, सदा सच बोलना चाहिए। अच्छे लड़के ऐसे ही बनते हैं। प्रमोद, तू एक दिन बड़ा आदमी होगा ना? मैं यूं तो काफ़ी बड़ा हो चला था, निरा बच्चा अब नहीं था, तो भी उस समय बुआ बुआ के उस अंक में चुपचाप शावक सा पड़ा रहा। बुआ बोली, प्रमोद तेरी बुआ तो मर गई, तू उसे अब कभी याद मत करियो, कैसा राजा भैया है हमारा। उस समय मेरी आंखें भीग गई थी, लेकिन मैंने यह बुआ को पता नहीं चलने दिया और मुंह दुबकाए वहीं पड़ा रहा। बुआ के जाते समय मैं खुलकर फूट फूट कर रोया। मैंने किसी की शर्म नहीं की। मैंने मचल कर घूंघट वाली बुआ का आंचल पकड़ लिया, कह दिया, मैं बिना बुआ के अन्नजल ग्रहण नहीं करूंगा, नहीं करूंगा, नहीं करूंगा। माँ से कह दिया कि तू राक्षस है और इस घर में पैर नहीं रखूंगा। इस पर बाबूजी वहीं के वहीं मुझे दो तीन चपत जमा दिए, पर मैं नहीं उठा, नहीं उठा। आंचल छूटा तो मैं बुआ के पैरों में लिपट गया। उनके पैरों के बिछुओं को मैंने जोर से पकड़ लिया। इस पर बुआ ने झुककर मुझे पैरों पर से उठाया। घूंघट के भीतर उनकी आंखें आंसुओं से सूजी हुई थी। बुआ ने मेरी ठोड़ी हाथ में लेकर मेरी मुंह की तरफ देखते हुए कहा, प्रमोद तू मेरी बात नहीं मानेगा, मुझे जाने दे, मैं जल्दी आऊंगी। बुआ के उस आंसू भरे मुखड़े के आगे मेरी हट बिल्कुल गल गई। मैंने पूछा, जल्दी आओगी? जल्दी आऊंगी। मेरी कसम खाओ। अपने प्रमोद की कसम खाती हूँ। पास ही माँ खड़ी थी, उनका मुंह सूखा था। उनको देखकर जी में हो आया कि क्यों मैं उनके गले नहीं लग जाऊं और कहूँ, माँ माँ। उनकी ठोड़ी हाथ में लेकर कहूँ, मेरी माँ, मेरी माँ। इतने में बुआ ने मेरे हाथ में एक रेशम का रुमाल थमाया और झपट से वहां से चली गई। मैं संभल भी न पाया था कि द्वार के आगे से मोटर जा चुकी थी।